जैसे कि मैंने आप लोगों से ये वादा किया था कि अगली वीडियो जो होगी वो ओपो के मोवाइल को अनलॉकिंग के उपड होगी और आप आज के इस टेबल पर देख सकते मेरे पास कितने सारे ओपो के स्मार्टफून यहां पर रखे हुए हैं यदि मैं गिंती की बात कर इस तरह से जैसे कि आप यहां डिस्प्ले पर देख रहे हो और यहां तो 72 घंटे का टाइमर लग चुका है यानि कि इतनी बार गलत पासवर्ट डाला गया है कि यहां पर अब 72 घंटे तक आप कुछ भी नया पासवर्ट ट्राइन नहीं कर सकते वरना इसकी टाइमिंग और बिना किसी भी computer software के तो चलिए आज किसी इस इपॉर्ट वीडियो को सुरू करतें बिना किसी time wasting तो दोस्तों यहां पर देख रहे हैं और यहां पर मैं यह भी जानता हूं आप में से maximum लोग यह चाहते हैं कि आपके हैंसे कोई भी data loss नहों आपके photos, videos, document, application सब आपके phone में लोग भी कर पाएंगे, तो सबसे पहला काम आपको क्या करना है, अपने mobile की battery को आपको यहां पे कम से कम 50% charge कर देनी है, उसके बाद SIM card को आपको बाहर निकाल देना है, और अब आपका phone यहां पे unlock होने के लिए ready है, सबसे पहला step हमें क्या लेना है, सबसे पहला काम तो आपको airplane mode आपको दिखड़ा होगा, इसे आप activate कर देंगे, ठीक है, बहुत easy step है, just इसके बाद आपको क्या करना दोस्तो, अपने phone को यहां पे turn off कर देना है, ठीक है, turn off करने आपको आता होगा अपने phone को, आप वैसे ही अपने phone को यहां पे turn off कर देंगे, अब यह handset यहां पर पूरी तरह से switch off हो चुका है, अब हमें यहां पर जो अगला step लेना है, वो बहुत जादा most important है, क्या करना है, याद रखीगा, आपके data को हमें यहां पर बचाना है, delete होने नहीं देना है, इसलिए हम यहां पर जो next step लेंगे, वो इसी बात को ध्यान में रखके लेंगे तो हम यहां पर अब अगला step लेंगे, वो है आपका hard reset का mode को हम यहां पर activate करेंगे, उसके लिए आपको simply power button and volume down button, दोनों को आपको एक साथ यहां पर प्रेस करना है, और तब तक आपको प्रेस करके रखना है, जब तक कि आपके phone में एक नया page ना आ जाए, जिसका नाम है developer developer, sorry, hard reset mode, याने की recovery mode, sorry हमने यहां पर प्रेस नहीं कहा था, गलती से कहीं और प्रेस हो गया था, मैं बापस से power off and volume down button, दोनों को यहां पर मैं इस तरह से प्रेस करके रखूँगा, जब तक कि आपके phone में एक नया page ना आ जाए, जिसका नाम होगा recovery mode, ठीक है, तो यहां पर आप कुछी सेकंडों में अपने इस page पे चले आएंगे, आपको उगली को नहीं हटाना है, जब तक कि आपका page आपके phone में न दीख जाए आपको, और जैसे ही दिखे, आप वहां से अपने उगली को इस तरह से हटा देंगे, है ना असान सा method, अब यहां पर दोस्तों है, यदि आप YouTube पे पहले से वीडियो देख रहे हैं, कि किस तरह से हार्ड इसेट किया जाए, तो आपको कुछ-कुछ बेसिक चीजे वहां पर देखने को नहीं मिलती है, फूल डेटेल, फूल गाइड आपको बताएंगे, तो यहां पर ध्यान से देखिए, अब यहां पर आपको जो लेंग्विज आता है, उससे आपने यहां पर सेलेक्ट करके उपेंट कर लोगे, अब यहां पर आपको ये नाम देखने को मिल रहा है, क्या नाम है, इसका recovery option and online update यहां पर है, format data है and reboot device का option आपको देखने को मिल रहा है तो यहां पर दोस्ता आपको क्या करना है simply यहां पर जो पहला option आप देख रहे है online update जहां पर लिखा है keep data a small save text में आपको इससे open अभी अभी नहीं करना है यहां पर जो number 2 पर आप देख रहे है format data इससे आपको touch करके open कर लेना है अब यहां पर आपसे code मांगेगा याद रखीगा आपके phone में पास्वर्ड मांग रहा है तो इसका एक अलग आपको method है वह मैं आपको बताऊंगा यहां पर पास्वर्ड डारेक्ट मांग रहा है तो आपको कमेंट करो मुश्किल से आपको 10 मिनट में हम एक special वीडियो को लिंक देंगे वहां पर आपको कैसे अठाना वह आपको मालूम चल जाएगा फिलाल यहां पर यहां पर यहां पर नहीं डालना है मैं आपको पहले डाल कर दिखाता हूं जो भी आपका code आपके यहां पर यहां पर नहीं होगा तो मैं माल लेता हूं कि इस code को यहां पर डालूंगा डवल 698 तो आपका फोन देखी यहां पर फॉर्मेट डेटा का जो ऑप्शन वह आ जाएगा और जैसे हम यहां पर फॉर्मेट को क्लिक करेंगे आपका हैंसेट का सारा डेटा डिलिट ह जाएगा फोटो वीडियो कांटेक्ट सेमेस सब आपके यहां पर उड़ जाएंगे चले जाएंगे तो इससे आपको बचाना जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि आपका जो डाटा है उसे डालना है लेकिन उल्टा डालना है ठीक है अब जैसे यहां पर कोड़ है 1793 271 एंड आपको इसे एक बार नहीं पूरे पांच बार डालना है 3971 3971 3971 एंड लास्ट 3971 उसको आपको यहां पर लिख देगा वेरिफिकेशन कोड रॉंग और यहां पर आपको टाइमर आ जाएगा तो आपको यह टाइमर लाना है एंड इसके बाद आपको यहां पर बैक जाना है ठीक है अब आपको दोस्तों यहां पे complete इसे reboot कर देना है क्या कर देना है restart कर देना है अब इसके बाद का जो method है ना वह आपके लिए बहुत ज़्यादा important है क्योंकि अब आपको यहां पे यदि आप सही में mobile को unlock करने के लिए आपने इस video को open किया है तो अब आपक आपको unlock नहीं कर पाएंगे तो आपको पूरे वीडियो को ध्यान से देखना है एक एक सेकंड आपके लिए important है यदि आप mobile को unlock करना चाहते हैं तो यहां पर देख सकते हैं आपका phone यहां पर almost restart हो चुका है और यहां पर आपका जो भी phone होगा आपके पास मांगे चलते हैं क इन सभी में यह method काम करेगा मैं आपको यहां पर live करके दिखाऊंगा इसलिए आप वीडियो में बने रही है अन तक बने रही है जहां तक आपको वीडियो पूरी तरह से समझ में ना जाए अब देखिए यहां पर यह फोन रियर स्टार्ट हो चुका है और यहां पर आपक को सबसे ज्यादा इंपोर्टेंट काम करना है क्या करना है जल्दी से यहां पर मैं एक कोड़ वताड़ा हूँ उस कोड़ को यहां पर डाल देना वह कोड़ किया है फ्रेंट्स स्टार है एट डवल नाइन और हैज और जैसे हम यहां पर हैज को क्लिक करेंगे आपके फोन म या फिर आफ्टर सेल्स पेज नीची आपको आपको सेम अप्सन देखने को मिलेंगे यहां पर आपको जो सौब्ड़े वर्जन है इसे आपको क्लिक करना है यहां पर नमबर दो पर दिखेंगा एंड्रोइड वर्जन याद रखी मैं क्या बोलने जा रहा हूं आपका जित इसके बदद आपको यहां पर simply back आजाना है बैक आने बद आपको यहां पर दिखेगा manual test का ओप्सन open कर लिजीए एंड यहां पर आपको बहुत सारे पेज आपको दिखेंगे करेंगे simply friends आपको यहां पर device debugging का जो पेज है न इस पर चले आना है यहां पर आपको सबसे पहला काम यह करना है आपको यह क्रॉस वेरिफाइब करना है कि आपको जो फिंगरप्रिंट टेस्ट है जो यहां पर इसे आपको ओपिन करना और देखना है कि आपके जो भी सेंसर है मतलब जो भी hardware है वो सब वरकिंग है कि यहां यदि वो खड़ाव होंगे तो आपका यह वीडियो कोई 50 रुपया प्लस GST लेगा वहां आपका यह problem solve हो जाएगा फिलाल यहां पर बैक आएंगे बैक आने के बाद यहां पर आपको एक नया option खोजना है जिसका नाम है sensor self test and calibration देख रहे हैं मैं तो आसा जूम कर देता हूं sensor self test and calibration इससे आपको open कर लेना है अब आपको यहां पर आपका phone unlock होके मिलेगा कैसे मिलेगा क्या करना होगा सब आपको डिटेल ने बताएंगे अब यहां पर देखिए यहां पर दो option मिल रहा है हो सकता आपके phone में एक option हो चार ओप्षन हो तीन ओप्षन हो जितने भी option है आपको सबको touch करना है और सिर्फ एक test आपको यहां पर आपको यहां पर देखिए लिखा होगा किलिक किजिए और दोस्तों आपका जितने भी लॉक है देख सकते हैं की की का मतलब होता है चावी पास का मतलब होता है कि वह पूरी तरह से अनलोग हो चुका है यहां बात करेंगे वेरिफिकेशन की तो सिंप्ली आपको यहां पर बैक आपको होम बैटन पर जाना है यहां से आपका काम नहीं कर रहा तो बैक जाईए बैक जाईए और यहां पर देख रहें इमर्जंसी कॉल इस पर आपको यहां पर बैक आ जाना है और फ्रेंड्स आप देख सकते हैं आपका फोन यहाँ पे घर बैटे इस तरह से successfully unlock हो चुका है बिना data loss साथे photos, videos, application साथे मौझूद है और आपका फोन यहाँ पे unlock हो गया है बिना computer, बिना किसी data loss इदि आपका फोन Oppo का है अभी भी unlock नहीं हुआ है आप हमें comment करें, subscribe करते हुए आप साथ में वहाँ पे लिख दें आज का date और साथ ही साथ आप अपने उस model का नाम बताएं हम उसका जो special video है वो हम आपको एक से दो घंटे के अंदर दे देंगे ताकि आप भी अपने phone को unlock कर सके